Hello guys, welcome back to my channel. ये बोलेरो पिकअप की Diesel Tank Motor है। देखिए आप इसे हम कैसे रिपेयर करते हैं। ये जो है वो रिटर्न पाइप है और उसके बगल वाली मेन पाइप है। देख सकते हैं हमने इसके लॉक को कैसे निकाला स्क्रू ड्राइवर की मदद से। अभी हम इसके मेन पाइप को निकालेंगे हेल्प की मदद से। और मेन पाइप इसका जहाँ लगा रहता है उसे बड़ी सावधानी के साथ निकालना पड़ता है, नहीं तो अगर वो उसकी जगह जो है फट जाएगी तो तेल का प्रेशर लीक करना चालू हो जाता है। अभी हम इसके बाटी को निकालेंगे, जो इसका कोवर है, अच्छी तरीके से इसको निकालना पड़ेगा, नहीं तो इसका लॉक टूट भी सकता है, बाद में दिक्कत आ जाएगी। ये सिंगल जल्दी मिलता नहीं है, ये असेंबली के साथ में ही ये डिब्बी आती है इसकी कोवर जो है। इसमें ज़्यादा कचरा नहीं है, लेकिन अब शायद इन्होंने कहीं मोटर को रिपेयर कराया होगा, इसकी नोजल में भी दिक्कत है। तो मेरा मकसद ये है कि आपको मैं ये वीडियो में दिखाऊं कि इसे कैसे रिपेयर किया जाता है। इसकी जाली जो है वो पूरी, उसको हम पहले खोल लेंगे और अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे, उसके बाद ही हम इसे असेंबल करेंगे। तो इसे देखिए, इसके भी दो लॉक हैं, इसको कैसे खोल रहे हैं हम मोटर के साथ। इसका ये जॉइंट है, ये जाली, जिसके ज़रिए से फ़िल्टर होके तेल जाता है डीजल फ़िल्टर में। तो हम पहले इसे हम अच्छे तरीके से वॉश कर लेंगे पेट्रोल की मदद से। पहले इसकी हम डिब्बी को, हम कवर को वॉश कर रहे हैं। अभी वॉश करके हमने साइड में रख दिया। अभी इसके मोटर को हम पेट्रोल से वॉश कर लेंगे अच्छी तरीके से। इसमें जो जितना भी कचरा है उसे हम साइड कर देंगे।
कितना बिक्री कर रहा है यार? खाली नहीं देखने से हो जाएगा।
अच्छी तरीके से धुलाई करने के बाद हम इसके अभी कवर, अभी इसके जाली जो है, मोटर का जो जाली है, नेट है, उसको हम लगा रहे हैं। तो अच्छे तरीके से इसे लॉक कर देंगे। इस वीडियो को बनाने का मकसद उन दोस्तों के लिए है जो मोटर रिपेयर कहीं भी आसानी से कर पाएँ, जो रास्ते में अगर फंस जाए तो। तो इसके बाद आप देखिए हम इसके केप को कैसे लगाएंगे। इसके केप में एक स्प्रिंग रहता है, उसका स्प्रिंग का पोजीशन आप ध्यान से देखिए किस जगह में इसका स्प्रिंग रहता है। तो अगर उस स्प्रिंग का अगर पोजीशन उस जगह में ना रहे तो इससे भी आपको दिक्कत आ सकती है, रनिंग, रनिंग गाड़ी रनिंग में दिक्कत आ सकती है। और इसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं बताना चाहूँगा, इसका जो पाइप है, पाइप को कैसे फिटिंग करेंगे, मेन पाइप का जो जगह है जिससे मोटर तेल देगा। तो इसका जो मेन पाइप है उसको अच्छे तरीके से पकड़ने के बाद स्क्रू स्क्रू ड्राइवर की मदद से अच्छे से हम आहिस्ता आहिस्ता बड़े ही प्यार से इसको इसमें लॉक कर देंगे। अगर इसे ज़्यादा ज़ोर से मारे तो अगर ये फट गया तो मोटर का प्रेशर, जो तेल का प्रेशर है वो लीक करना चालू कर देगा और गाड़ी में बड़ी समस्या आ जाएगी। समस्या ये आएगी कि आपका गाड़ी बंद होना चालू हो जाएगा। तो इसलिए मैकेनिक जो है कोई कोई थोड़ा ध्यान से इसे आप रिपेयर करें। कोई कोई मैकेनिक जो है, जो ज़्यादा ज़ोर से मार देते हैं तो इसके बाद गाड़ी बंद होने की समस्या आ जाती है। तो इससे कस्टमर और मैकेनिक दोनों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। ये बात आप एक बार और इस मोटर को, Diesel Tank Motor को एक बार और फिर से चेक कर लीजिएगा कि अच्छे से तरीके से इसका मेन पाइप जगह में बैठा है कि नहीं। हम एक बार और चेक कर रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता मार के। तो आ, उसके बाद इसका प्रेशर भी आप बाहर में ही चेक कर लीजिएगा, मेन पाइप के ज़रिए से पेट्रोल डाल के। अगर इसका प्रेशर कहीं से लीक होगा तो आपको उधर ही पता लग जाएगा।